नमस्कार, आप सभी का AGAINSTcorruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे किसी भी सरकारी कार्यालय में किसी पदाधिकारी कर्मचारी द्वारा ससमय न आना या देर से आना या उपस्थित न रहना, इससे संबंधित अपने कार्यालय में RTI किस प्रकार लगाएंगे जिससे वहाँ के कर्मचारी पदाधिकारी ससमय उपस्थित हो सके तथा उनकी उपस्थिति पत्र रजिस्टर के बारे में किस तरह जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए, जो इस चैनल से पहली बार जुड़े हुए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें तथा एक लाइक अवश्य कर देंगे, क्योंकि इस भ्रष्टाचार के युग में कोई भी पदाधिकारी ठीक से काम नहीं कर रहे हैं। अधिकांश जगह देर से आते हैं, कभी-कभी तो कई दिन आते भी नहीं हैं, लेकिन बाद में उनका उपस्थिति दर्ज कर दिया जाता है। ऐसे मामलों में हम लोग RTI लगाकर उसकी जानकारी कैसे लेंगे, देखें पूरा बिना स्किप किए हुए इस वीडियो को अवश्य देखेंगे। suchna ka adhikar adhiniyam 2005 राइट टू इंफॉर्मेशन प्रपत्र क के द्वारा हम लोग RTI लगाते हैं। आप लोगों को फॉर्म हो तो उस पर लगा देंगे, नहीं तो इस तरह टाइप करवा सकते हैं या सादे कागज़ पर भी इस प्रकार लिख सकते हैं। सेवा में लोक सूचना पदाधिकारी या जन सूचना पदाधिकारी जो भी आप लोग लिखते होंगे लिखेंगे। कार्यालय या विभाग का नाम, जैसे आपके गांव शहर के स्कूल, अस्पताल या थाना या अंचल प्रखंड में कोई पदाधिकारी समय पर नहीं आता, जिस कार्यालय से संबंधित आप सूचना चाहते हैं उस कार्यालय का यहाँ नाम लिख देंगे। आवेदक अपना नाम लिखेंगे, पिता का नाम भी लिखेंगे, पूरा पता अवश्य लिखेंगे, पिन कोड सहित लिखेंगे। चौथा, मांगी गई सूचनाएं। मैं अपने गांव, शहर या नगर में स्थित, अपने गांव या शहर जहां कार्यालय स्थित हो उस जगह का नाम लिखेंगे। स्कूल का हो तो स्कूल लिख देंगे, प्रखंड कार्यालय हो तो प्रखंड, अंचल कार्यालय हो तो अंचल, थाना, अस्पताल, जो भी जिस भी कार्यालय में आप सूचना के लिए RTI लगाना चाहते हैं उस कार्यालय का यहाँ नाम पता लिख देंगे। के संबंध में निम्नलिखित सूचना प्राप्त करना चाहता हूँ। पहला, उपरोक्त संस्था में कुल कितने कर्मचारी हैं, इन सभी कर्मचारी या पदाधिकारी की एक सूची प्रदान करें जिसमें उसका नाम, पद, कार्यभार या जिम्मेवारी का विवरण, वो वर्तमान कार्यालय में कब से कार्यरत हैं, प्रतिदिन ड्यूटी पे आने वो जाने का समय निश्चित हो, उसकी प्रति हम लोगों को चाहिए। दूसरा है, उपरोक्त सभी कर्मचारी या लोक सेवक के उपस्थिति रजिस्टर की पिछले तीन माह की प्रति उपलब्ध कराएँ। आप यहाँ तीन माह के जगह एक माह, छः माह, एक वर्ष जो भी लेना चाहते हैं, जो भी आपको ज़रूरत महसूस हो, जितने दिनों की जानकारी आप लेना चाहते हैं, यहाँ लिख देंगे, उपलब्ध कराएँ। तीसरा है, यदि कोई कर्मचारी निर्धारित समय पर कार्यालय नहीं पहुँचता है या बिना सूचित किए अनुपस्थित रहता है तो विभाग में उसके खिलाफ क्या कार्रवाई किए जाने की व्यवस्था है। इस संबंध में नियमों, नीति निर्देशों की प्रति भी उपलब्ध कराएँ। यदि कोई कर्मचारी लोक सेवक ससमय उपस्थित नहीं होता है तो उसके खिलाफ विभाग में कुछ नियम कानून बने होंगे, उन नियम कानून की प्रति भी हम लोगों को अवश्य लेनी चाहिए, जिससे हम लोग भी जान सकें उस पर क्या कार्रवाई की जा सकती है। चौथा है, पिछले तीन माह में कितने कर्मचारी के खिलाफ देर से आने या अनुपस्थित रहने के मामले में उपरोक्त व्यवस्था के तहत क्या कार्रवाई हुई है, पूरा विवरण, आदेश या निर्देश की प्रति भी दें। यदि कोई कर्मचारी विलंब से आता हो या अनुपस्थित रहने के बाद कोई सूचना नहीं देता है तो उस पर क्या कार्रवाई की गई है या होनी चाहिए या कोई आदेश निर्देश हो तो उसकी प्रति भी अवश्य हम लोगों को लेनी चाहिए। पांचवा है, पिछले तीन माह में कुल अवकाशों का विवरण उपलब्ध कराएँ जो उपरोक्त कार्यालय के कर्मचारी द्वारा लिए गए हों। यदि कोई कर्मचारी छुट्टी लिए हों या जो भी उन्होंने आवेदन दिया हो उस संबंध में उसकी प्रति भी हम लोग उपलब्ध करवाने के लिए अनुरोध कर सकते हैं। किसी भी RTI लगाने के लिए दस रुपये का शुल्क लगता है या जो बीपीएल परिवारधारी है, जो गरीबी रेखा से नीचे के परिवार हैं, वो निःशुल्क सूचना ले सकते हैं या दस रुपये का आप शुल्क देकर किसी भी कार्यालय से सूचना ले सकते हैं। तो शुल्क के रूप में भारतीय postal order, non judicially stamp या बैंक ड्राफ्ट दे सकते हैं, जिसमें रसीद संख्या अवश्य भर देंगे, से जमा कर रहा हूँ। या जो बीपीएल धारी है वो अपना राशन कार्ड की प्रति लगा देंगे, राशन कार्ड संख्या यहाँ अवश्य लिख देंगे, अपना हस्ताक्षर करेंगे, मोबाइल लिख देंगे। स्थान जहाँ आपका हो, जहाँ से आप RTI लगा रहे हो, वहाँ स्थान देना है और तिथि देना है। इस प्रकार हम लोग किसी भी कार्यालय में RTI लगाकर वहाँ देर से आने या ना आने या ससमय कार्य नहीं करने के संबंध में सूचना मांगकर उस कर्मचारी पदाधिकारी पर कार्रवाई करवा सकते हैं। आशा है आप लोग इस प्रपत्र को किसी भी कार्यालय में कैसे लिखेंगे, इसकी जानकारी अच्छी तरह ले चुके होंगे और आशा है आप लोग भी अवश्य अपने अपने क्षेत्र में RTI लगाकर अपने अधिकारों का प्रयोग करें और अपने क्षेत्र में हो रहे भ्रष्टाचार को दूर करने का प्रयास अवश्य करें। जय हिंद।